नमस्के और दोश्तों मैं हूँ आपका दोश्त राम प्रताब और आपका मेरे प्रात्मिक सिच्छा के नवीन प्रयास के चोथे भाग में बहुत बहुत स्वागत है एक गुजारिश दोश्तों अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं यह प्रक्रिया अब लगतार चालू रखूँगा और सहायक सिच्छा द्यापक के जितने भी सब्जेक्ट्स के इंपोर्टेंट लेक्चर्स होंगे या वीडियोस होंगे मैं बनाता रहूँगा और आप लोग तक भेशता रहूँगा आपको अपकी पढ़ाई में किसी भी परकार की समस्या नहीं आएगी तो आप मैं आसा करता हूँ आपने मेरे भाग एक बाग दो भाग तीन देख लिये होंगे अगर नहीं देखे तो आपने जाकर देख लीजिए ताकि आपको आने आले टाइम पे किसी परकार की कोई भी प्रॉब्लम ना हो चलिए दोस्तों यहाँ पर कुछ important questions को collection किया है मैंने प्रार्मिक सिच्छा के नवें इंतर्यास के चलिए उसके कुछ questions के बारे में जानते हैं प्रेला question है दोस्तों यसपाल कमेटी की स्थापना कब हुई तो 1992 से 1993 में हुई दूसरा question है यसपाल कमेटी गठित करने का मुखे उद्देश से क्या था तो चात्रों पर पढ़ाई का बोज कम करने के लिए यसपाल कमेटी गठित की गई तो जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि आजकल चात्रों पर पढ़ाई का काफी ज्यादा बोज रहता है तो यसपाल कमेटी उस समय इसी गढ़ित करी गई थी कि जब बच्चे जो हैं पढ़ाई को एक अपना सौक समझें और उन पर किसी भीपरकार का भोज ना हो चले दोस्तो अगले कोश्चन की तरब धयान देते हैं अगला कोश्चन है संसोधित राष्टी सिछानिती सिछा का घठन गभ हुआ इस्थापना की गई नहीं लगे गो दोष्टो नमीन सिच्छनीत की जो इस्थापना है 1986 में की गई नेक्स्ट संसोधित राष्टी सिच्छनीत 1992 का मुख उद्देश क्या था तो मैंने आपको पहले ही बताया कि पहले इस प्रकार से प्रश्चनीत पूँछ सकता है कि संसोधित राष्टी सिच्छनीत कब आई तब मैंने उपर आपको यह कुश्चन बताया था कि 1992 में आई थी अगर मालीजे प्रश्ण प्रकार से पूछता है कि संसोधित राष्टी सिच्छा नीत 1992 का मुख्य उद्देश क्या था और ये कब गठित की गई तो आपको दोनों को मिला के भी लिख सकते हो कि ये 1992 में गठित की गई थी और इसका जो प्रमुक उद्देश था पंदरा से 35 आईवर की बालिकाओं और महिलाओं के लिए अनौपचारिक सिच्छा की बिवश्टा दूसरा जो था आंगनवाडियों की श्थापना और आप देख भी रहे होंगे आजकल आपके आसपास या ग्रामिर शेत्रों में भी देखते होंगे आंगनवाडियों की श्थापना की गई है तो इस तरह से आप इसको याद रखिएगा अगला दोश्तो नमीन सिच्छा नेती 1986 का मुख्य उद्देश क्या था तो नमीन सिच्छा नेती 1986 जो आई थे उसका मुख्य रूप से जो में उद्देश था प्रात्मिक सिच्छा का सरभामिकी करण सर भामिकी करण का मतलब यह है कि प्रात्मिक सिच्छा यह जो प्राइमरी एजुकेशन है उसको सब तक पहुचाया जाए यानि कि कोई भी बच्चा छूटे नहीं और उसका इतना ज्यादा प्रचार प्रशार किया जाए ताकि सभी लोग इससे वंचित न रहें यानि सिच्छा के महतु को समस्के और इससे वंचित न रहें नेक्ट कोश्चन है राष्टी सिच्छानीति कब घोसित की गई तो 1968 यानि 1968 में राष्टी सिच्छानीति घोसित की गई मैंने आपको उपर बताया था कि संसोदित राष्टी सिच्चा नीत कब घोसित की गई तो वो 1992 में घोसित की गई दोनों प्रश्ण याद रखिएगा अगला प्रश्ण है राष्टी सिच्चा नीती का मुख्य उद्देश से क्या था तो राश्टई सिच्चा निति का जो मुखे उद्धेश था चवदा वर्स तक की आयो के बच्चों के लिए निसल्क और अनिमार शिच्चा ये राश्टई सिच्चा निति का मुखे उद्धेश से था नेक्सट है कोठारी सिच्चा आयोक के अध्यच थे तो दौलत सिंग कोठारी, दौलत सिंग कोठारी के नाम पे ही कोठारी सिच्छा आयोग को गठन किया गया था और इसके अगर अध्यची पूँछा जाता है तो दौलत सिंग कोठारी, याद रखिएगा बहुत आसान है कोठारी सिच्छा आयोग को गठन कब हुआ तो 1964 से 66 में कोठारी सिच्छा आयोग को गठन हुआ दोनों प्रश्णों को मिला के भी पूछा जा सकता है कोठारी सिच्छा आयोग को गठन कब और किस ने किया तो आप ये बता सकते हो कि 1964 से 66 में इसका गठन हुआ और इसके अध्यचे दवनलसिंग कोठारी थे कोठारी सिच्च आयोग में कितने प्रस्थ राष्टी आय का sिच्च पर बैँ करने का नियने लिया गया तो दोस्तो कोठारी सिच्च आयोग में 6% यानि पूरी जितनी भी राष्टी आय होती है उसका 6% जो होगा सिच्छा पर बै किया जाएगा सिच्छा की सार्जेंट योजना का प्रारंब हुई तो 1944 में सार्जेंट योजना प्रारंब की गई सार्जेंट योजना का मुख उद्देश था तो 6-11 वर्स तक के बालकों है तो निसिल को वा अनिवार सिच्छा दोस्तों यहाँ पर थोड़ा ध्यान देजिएगा 6-11 वर्स लिखा हुआ है तो किसमें कन्फ्यूज मत होईएगा यानि सार्जेंट योजना में 6-14 वर्स मत लिखियेगा सार्जेंट योजना का जो मुख उद्देश था निसिल वा निवार सिच्छा का प्रावधान है तो दोश्तों ये बहुत ही जादा important question है I hope ये question आएगा जरूर क्योंकि पहले जो सिच्छा थी वो किसमें रखी गई थी 45 के अंतरगत 45 के अंतरगत रखी गई थी ठीक है और अब जो है सिच्छा उस वहाँ से अठाकर 21 का में वड़न किया गया है और जो सिच्छा एक तरह से बच्चों का तरह से मौलिक अधिकार हो गई है ठीक है यानि कि अब ये नहीं कह सकते हो कि सरकार कोई हमें दान दे रही है या सिच्छा दे के बहुत अड़ा ऐसान कर रही है ऐसा कुछ नहीं तो ये सरकार का करतब है कि सरकार हमें पढ़ाय लिखा है और यह हमारा मौलिक करतब है कि हम उसी इस्चा को ग्रहन करें तो दोस्तों यह थे कुछ इंपोर्टेंट 15 क्वेस्टेंज आपको पसंद आए होंगे और आपको पसंद आए हो तो प्लीज प्रेज प्रेज प्रेस्ट लाइक बटन और इंगो अर्चलों को तोस्तों इस नथाए कर गाम। झाल